हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिलाषा आज ब्रेड से गुलाब जामुन बनाने वाली हूँ। ब्रेड से बने हुए गुलाब जामुन बहुत ही टेस्टी होते हैं। ब्रेड और दूध को मिलाकर बनाए गए ये गुलाब जामुन इतने स्वादिष्ट होते हैं कि जब तक आप किसी को खुद से ना बताएं कि ये गुलाब जामुन ब्रेड से बने हुए हैं, कोई नहीं जान सकता। त्योहारों के दिनों में अक्सर मावा बहुत ही मिलावटी मिलता है, इसलिए आप ब्रेड के ही गुलाब जामुन बनाएं। ब्रेड के गुलाब जामुन आप किसी भी त्यौहार में बना सकते हैं, बच्चों के बर्थडे पार्टी में भी बना सकते हैं और डिनर के साथ भी बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आइए देखते हैं। सबसे पहले 8 ब्रेड के किनारे ऐसे साइड से कट कर लें। जो ब्राउन पार्ट होता है हार्ड वाला, वो निकाल दें चारों तरफ से, पतली पतली स्लाइस। फिर बीच में जो सॉफ्ट पार्ट है ब्रेड का, उसके छोटे छोटे टुकड़े करें। ग्राइंडर में डालकर इनका पाउडर बना लें। अब एक बाउल में ब्रेड का पाउडर डालें, उसमें 3 चम्मच मिल्क पाउडर डालें, 1/4 कप दूध डालें और 1 चम्मच गाढ़ी मिल्क क्रीम डालें। दूध की मलाई जो गाढ़ी रहती है वो डाल सकते हैं। सबको अच्छे तरीके से मिलाएं, एकदम स्मूथ डो बना लें। तब तक एक कढ़ाई में 1 कप पानी गर्म करें, उसमें 1 कप शक्कर डालें, आधा चम्मच नींबू का रस डालें और 1 चम्मच इलायची पाउडर डालें। सबको मिलाकर 5 मिनट तक पकने दें, फिर गैस बंद कर दें। हथेली पर थोड़ा सा घी लगा करके उस डो के छोटे छोटे से बॉल्स बनाएं। उनमें बीच में बारीक कटे हुए पिस्ते डालें। सभी बॉल्स को इस तरीके से पिस्ते में पैक करके एकदम चिकने बॉल्स तैयार करने हैं। जितना भी डो आपके पास है इसके बराबर की साइज़ के पहले छोटे छोटे से बॉल्स बना के रख लें, फिर बीच बीच में पिस्ता भरें और इस तरीके से पैक करके फिर इक्वल साइज़ बनता है और प्लेट में बना के रख लें। हल्के हाथों से ऐसे घुमाना है उन्हें, एकदम चिकना रहे, साइड से बिल्कुल भी फटे हुए ना रहें गुलाब जामुन। अब इस तरीके से जितना भी डो है सारे बॉल्स बना करके रख लें। अब एक कढ़ाई में घी या तेल जैसा आप यूज़ करना चाहें गरम करें, उनमें एक एक करके गुलाब जामुन डालें। हमने तेल इस्तेमाल किया है। उन्हें हल्के हाथों से हिलाना है और धीमी आंच में इनको फ्राई करना है।
इस तरीके से चारों ओर से सुनहरा रंग होने के बाद इन्हें तेल से निकालना है और जो हमने सिरप तैयार किया है उसी चाशनी में से डालना है। इसे 1 घंटे तक सिरप में डिप करके रखें। फिर उसके बाद गुलाब जामुन परोसें। इनमें कुछ गुलाब की पत्तियां डालें और बारीक कटे हुए बादाम डालें। एकदम पतले पतले बादाम काट लें। ऊपर से गार्निश करें कटे हुए बादाम से। गुलाब की पत्तियां सिरप में डालते हैं तो उसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ज़रा सी सावधानी ध्यान रखिए, गोले बनाते समय उनमें दरारें ना दिखें और आटे को दूध डाल करके अच्छे तरीके से मलें। डो एकदम चिकना करके रखें और गोले एकदम स्मूथ बनाएं। ब्रेड के गुलाब जामुन बनाना बहुत ही आसान है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। दिल करे गुलाब जामुन खाना है और घर में मावा नहीं है तो आप इस ब्रेड के गुलाब जामुन बनाएं और अपने अनुभव मुझे बताएं। Thank you.